दोस्तों, आज के टाइम में आयुष्मान कार्ड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कार्ड हो गया है। अगर आपको इलाज करवाना है, आपके पास आयुष्मान कार्ड है तो आपका इलाज किसी भी प्राइवेट अस्पताल में बिल्कुल फ्री में हो जाएगा। दोस्तों, आप लोग हर साल पांच लाख रुपए तक का बिल्कुल फ्री में इलाज करवा सकते हैं किसी भी प्राइवेट अस्पताल में। इसके लिए दोस्तों आपको सबसे पहले क्या करना है, जिस भी प्राइवेट हॉस्पिटल में आप लोग अपना इलाज करवाना चाहते हैं आपको वहां पे विजिट करना पड़ेगा पहले, और आपको उनसे क्लियर करना पड़ेगा कि आपका इलाज आयुष्मान कार्ड से हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। दोस्तों, अगर उनका हॉस्पिटल एलिजिबल होगा, लिस्ट में उनका हॉस्पिटल होगा आयुष्मान के, तो 100% आपका इलाज बिल्कुल फ्री में किया जाएगा। तो दोस्तों, अब ये सवाल आता है कि आखिर जिनके पास आयुष्मान कार्ड नहीं है वो लोग अपना आयुष्मान कार्ड कैसे बनाएं। तो आयुष्मान कार्ड कैसे बनाना है ये जानने के लिए आपको हमारी इस वीडियो को शुरू से लेके लास्ट तक पूरा देखना पड़ेगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप सभी को बताएंगे कि केवल आप लोग अपने आधार कार्ड से आयुष्मान कार्ड कैसे बनाएंगे। इस समय आधार कार्ड से आयुष्मान कार्ड बनना स्टार्ट हो गया है। आप लोग चाहे तो अपना आयुष्मान कार्ड बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अभी तक से आपने हमारी इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं।
आपको कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है, ठीक है। उसके बाद से गूगल में आपको सिंपल सर्च करना है PMJAY, ठीक है। जैसे ही आप लोग इसे सर्च करेंगे, सबसे ऊपर वाली जो वेबसाइट है Setu dot P M J A Y dot G O V dot in website पे क्लिक करके ओपन कर लेना है, ठीक है। वेबसाइट देखिए पूरी तरीके से ओपन हो गई है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे रजिस्टर वाले ऑप्शन पे करना है क्लिक। इस पे क्लिक करेंगे तो फिर यहाँ पे इस टाइप का ऑप्शन खुल करके आएगा। यहाँ पे आप लोग साइन इन कर सकते हैं अपने मोबाइल नंबर से, लेकिन उससे पहले आपको इसके अंदर रजिस्ट्रेशन करना होगा। अगर आप लोग नए हैं तो यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक करके रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इस पे क्लिक करेंगे। आपको रजिस्टर करने के लिए सबसे पहले अपना स्टेट यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। जो भी स्टेट है आप लोग अपना स्टेट यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। स्टेट सेलेक्ट कर लेने के बाद यहाँ पे आपको अपने डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट कर लेना है, ठीक। यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर, इसके अंदर अपना ईमेल आईडी, इसके अंदर आपको अपना नाम, उसके बाद से इसके अंदर आपका जेंडर, ठीक है, मेल फीमेल जो भी हैं, इसके अंदर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ भी एंटर कर लेना है, ठीक है। आप लोग मैनुअली भी सेलेक्ट कर सकते हैं डेट ऑफ बर्थ। फिर यहाँ से सबमिट करेंगे, आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे सिंपल लॉगिन पे कर देना है क्लिक। जैसे ही लॉगिन पे क्लिक करेंगे फिर हमें वहीं लेकर के आएगा। इसके अंदर आपको अपना मोबाइल नंबर डाल के सिंपल साइन इन पे क्लिक करके साइन इन कर लेना है, ठीक है। चलिए हम जल्दी से साइन इन कर लेते हैं।
हमने इसके अंदर साइन इन कर लिया है दोस्तों। अब क्या करना है, आपको यहाँ पे इंडिकेटेड सर्विसेज देखने को मिल रहा है। सबसे ऊपर वाला P M J A Y इस पे करना है क्लिक। उसके बाद से यहाँ पे देखिए beneficiary search by S S I D या आधार, दूसरे नंबर वाले को आपको सेलेक्ट कर लेना है इसको, ठीक है। चलिए इस पर करते हैं क्लिक। इस पर क्लिक करने के बाद आपको इसके अंदर से अपने स्टेट को सेलेक्ट कर लेना है। आपका जो भी स्टेट है सिंपल इसके अंदर आ जाएगा। आप लोग अपने स्टेट को सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक। इसके अंदर अपना स्टेट सेलेक्ट करने के बाद फिर आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर वाला आधार वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। सेलेक्ट टाइप में आपको आधार वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है, ठीक है। आधार वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करने के बाद इसके अंदर आपको अपना आधार नंबर डाल देना है। उसके बाद से गेट डिटेल्स पे करना है क्लिक। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, एक बार में डिटेल्स नहीं आता है, आपको मल्टीपल बार ट्राई करना पड़ जाएगा। यानी तीन से चार बार अगर आप लोग ट्राई करेंगे तो फिर आपका डिटेल्स खुल करके आ जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों देखिए हमारा डिटेल्स खुल करके आ गया है, हमने नेक्स्ट कर दिया था, फिर से बैक करते हैं। देखिए यहाँ पे हमारा डिटेल्स हो रहा है। अब चलिए यहाँ पे सिंपल हमें नेक्स्ट कर देना है, ठीक है। जैसे ही नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पे इस टाइप का ऑप्शन खुल करके आ जाएगा। सबसे पहले आपको अपना इसके अंदर मोबाइल नंबर डाल देना है। आपका जो भी मोबाइल नंबर है इसके अंदर एंटर कर दीजिएगा। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद यहाँ पे ओटीपी वाले ऑप्शन को ही सेलेक्ट रहने देना है, ठीक है। और गेट ओटीपी पे कर देना है क्लिक। जैसे ही गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। तो दोस्तों ओटीपी को डाल के सिंपल आपको नेक्स्ट कर देना है, ठीक है। फिर से आपको नेक्स्ट करना है। उसके बाद से अब क्या करना है, यहाँ पे आपका पूरा डिटेल्स नज़र आ रहा है, ठीक है। तो थोड़ा सा नीचे आना है। सबसे पहले आपको अपने डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। स्टेट आपका सेलेक्ट ही रहेगा, डिस्ट्रिक्ट को आपको अपने सेलेक्ट कर लेना है। चलिए डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेते हैं। फिर आपको अपने ब्लॉक को सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। आपका जो भी ब्लॉक है ब्लॉक सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद से यहाँ पे लास्ट आपको अपने विलेज को सेलेक्ट कर लेना है, जिस भी विलेज से हैं आप या टाउन से हैं सेलेक्ट कर लीजिएगा। आई here by पर टिक करके आपको इस कैप्चा कोड को पूरा सही सही एंटर करके सिंपल सबमिट कर देना है। जैसे ही दोस्तों कैप्चा कोड डाल करके आप लोग सबमिट करेंगे आपको एक रेफरेंस नंबर मिल जाएगा और सक्सेसफुली आपका आयुष्मान कार्ड अप्लाई हो जाएगा। चलिए हमने जैसे ही दोस्तों सबमिट किया, देखिए यहाँ पे रेफरेंस नंबर मिल गया, हमारा आयुष्मान कार्ड सक्सेसफुली अप्लाई हो गया है। अप्लाई करने के बाद दोस्तों आप लोग शाम तक डाउनलोड करने का ट्राई करिएगा, नहीं तो फिर अगले दिन डाउन।